Welcome student, मैं Hrithik Sharma MBBS fourth year student. तो आज हम इस वीडियो में दो बड़ी अपडेट्स के बारे में बात करने वाले हैं। जो आज सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग हुई थी, जो फिजिक्स के क्वेश्चन के ट्रांसलेशन में एरर आया था, उसका क्या डिसीजन रहा सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, उस बारे में इस वीडियो के अपडेट्स में बात करने वाले हैं। सेकंड अपडेट्स के बारे में बात करेंगे कि जो आपकी काउंसलिंग है ऑल इंडिया कोटा की 50 परसेंट सीट्स के लिए जो एमसीसी अथॉरिटी द्वारा कराई जाती है, उसका क्या फैसला लिया और वो भी इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो दोनों अपडेट्स हैं वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और समझें कि क्या अपडेट्स रही हैं। तो पहले अपडेट्स के बारे में बात करें, जो सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन आया है, जो फिजिक्स के क्वेश्चन के हिंदी के ट्रांसलेशन में एरर आया था, उसे खारिज कर दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता दिया था, था कि कभी भी कोई भी क्वेश्चन के हिंदी में ट्रांसलेशन में एरर आता है तो जो आपका पेपर है नीट का, उसके अंदर पहले ही लिखा रहता है कि जो आपका क्वेश्चन में यदि एरर भी आता है तो इंग्लिश के क्वेश्चन को मानने दिया जाएगा, बाद में हिंदी के क्वेश्चन को मानने दिया जाएगा। तो वही सुप्रीम कोर्ट ने वही बोला और उन्होंने जो ये दलीलें हैं वो सब खारिज कर दी। उन्होंने अपना फैसला सुना दिया है कि ऐसा कोई भी नहीं है, ट्रांसलेशन में कोई भी एरर नहीं है। यदि वो बोलते तो सुप्रीम कोर्ट तो आपका जो नीट का रिजल्ट है फिर से आता, और पहले ही बहुत लेट हो चुके हैं इस बार जो एनएमसी और एनटीए बहुत लेट हो चुका है इस बार काउंसलिंग के तौर पे, इसलिए उन्होंने ये दलीलें है वो खारिज कर दी है। तो आप सभी स्टूडेंट देख सकते हो कि जो हेडलाइंस है इसके अंदर लिख रखा है कि Supreme Court dismiss student plea alleging error Hindi translation of question paper, यानी जो भी सुप्रीम कोर्ट ने जो दलीलें हैं वो सब खारिज कर दी हैं जो हिंदी क्वेश्चन ट्रांसलेशन में एरर आया था। तो सेकंड अपडेट्स के बारे में बात करें, आपकी काउंसलिंग है ऑल इंडिया कोटा की 50 परसेंट सीट्स के लिए जो एमसीसी अथॉरिटी द्वारा कराई जाती है। तो मैं आप सभी स्टूडेंट्स को बता दूं कि आपकी जो काउंसलिंग है वो जल्दी ही स्टार्ट होने वाली है, क्योंकि आपने देखा होगा कि नीट पीजी जो पोस्ट ग्रेजुएटेड है उनकी काउंसलिंग अभी नहीं हुई है, आपको पता होगा। और इस कारण जो डॉक्टर्स हैं वो हड़ताल पे चले गए हैं। इस कारण एजुकेशन मिनिस्ट्री द्वारा एक जो है जो एक नोटिस है वो रिलीज़ किया गया और उसके अंदर ये बताया गया कि जो कमिंग है वेनसडे, यानी दो दिन बाद वेनसडे आने वाला है, उसके अंदर जो डिसीजन है आपका ले लेंगे और आपकी भी जल्दी ही काउंसलिंग स्टार्ट होगी। ये ही होने वाला है, क्योंकि कम से कम पाँच छः दिन में यदि आपकी ये अपडेट आ जाएगा आपकी काउंसलिंग से रिलेटेड। और ऐसे तो मैं आप सभी स्टूडेंट को इन्फॉर्म कर दूंगा कि क्या अपडेट सही है, आने वाले वेनसडे को क्या हियरिंग रही सुप्रीम कोर्ट में फिर से, और साथ में आपको शेड्यूल भी बता दूंगा उसके बारे में। तो यही अपडेट थी जो मैंने आप सभी स्टूडेंट को दोनों बड़ी अपडेट से के बारे में इन्फॉर्म कर दिया। और आज के लिए इतना ही। I hope ये वीडियो पसंद आई हो। ये वीडियो पसंद आए इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी रियल अपडेट समय समय पर आपको प्राप्त होती रहे। जय हिंद, धन्यवाद दोस्तों।